नमस्कार, आप देख रहे हैं sports chat. खबर जुड़ी हुई है Suryakumar Yadav से, क्योंकि जो पारी उन्होंने खेली तीसरे टी ट्वेंटी I में वेस्ट इंडीज के खिलाफ, उसके बाद जब वो मीडिया से मुखातिब हुए, उन्होंने कहीं ना कहीं Asia Cup और World Cup का राज भी खोल दिया। और साथ ही साथ shreyas Iyer का मुझे ऐसा लग रहा है कि अनजाने में ही सही बात तो अपनी कर रहे थे, लेकिन राज खोल दिया shreyas Iyer का, प्लानिंग खोल दी team management की और बीसीसीआई की। लेकिन वो हम पूरा आपको दिखाएंगे उन्होंने क्या कहा है, लेकिन उससे पहले मैं एक चीज दिखाना चाहता हूं कि क्यों ये इतना लवेबल कैरेक्टर है Suryakumar Yadav, यानी कि क्यों लोग, चाहे आप जो भी हो, चाहे आप उनकी बल्लेबाजी से इत्तेफाक रखते हो, चाहे आप उनके स्टाइल को पसंद करते हो ना करते हो, लेकिन सूर्य कुमार बतौर इंसान, as a person, आप उसे हेट नहीं कर सकते। तो जो भी हेटर्स है, जब वो ये वीडियो देख लेंगे तो वो Suryakumar Yadav के फैंस बन जाएंगे, इतनी तो मेरी गारंटी है। तो आप थोड़ा सा समय निकाल के इस वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि सबसे पहले जो मैं आपको दिखाने जा रहा हूं वो है ये, और इसको ध्यान से सुनिए।
नजदीक आके तो अफसोस है कि एक थर्ड हंड्रेड होता या फिर खुशी है कि भाई इतनी बढ़िया पारी खेली?
सर पहले तो मैं आपको करेक्ट करना चाहूँगा, फोर्थ हंड्रेड की बात थी।
ओ सॉरी, मैं, मैं अपना जोड़ रहा था कि मैं मैंने देखा हुआ था, सॉरी।
तो ये जो 10 सेकंड हमने आपको सुनाए, 8-9 सेकंड, ये बेसिकली Suryakumar Yadav का कैरेक्टर है। और यही नहीं, मैं आगे आपको और भी बहुत कुछ उनके बारे में दिखाऊंगा, सुनाऊंगा, लेकिन आखिर Suryakumar Yadav ने ऐसा क्या कह दिया है जो हम ये पूरी बात कर रहे हैं। दरअसल Suryakumar Yadav ने सीधे तौर पर जब उनसे पूछा गया कि World Cup को लेकर आप वनडे को लेकर आपकी क्या प्लानिंग है, वनडे को लेकर आप क्या सोचते हैं, तो उन्होंने सीधे तौर पर यह बता दिया कि आखिर team management ने उन्हें क्या कहा है। तो उन्होंने एक तरीके से अपना जो सिग्नल है वो दे दिया है, उन्होंने बता दिया है कि आप साइन दे दिया है कि आप ये करने जा रहे हैं, तो वो ये करने जा रहे हैं। यानी क्या करने जा रहे हैं, Suryakumar Yadav नंबर 6 पर बल्लेबाजी करने जा रहे हैं और Suryakumar Yadav को बोल दिया गया है कि आप 6 नंबर पर बल्लेबाजी करेंगे, आपका टारगेट होगा 40 से 50 गेंदें खेलना। तो कह रहे हैं कि अब उनके हाथ में नहीं, अब तो मेरे हाथ में है, अगर मैं फेल हो रहा हूं तो ये मेरी प्रॉब्लम है और मैं गलत कर रहा हूं, ये उनका कहना था। और वो क्या कह रहे हैं वो मैं आपको सुनाना चाहता हूं, लेकिन मैं छोटा सा एक पहले क्लिप दिखा देना चाह रहा हूं कि आखिर मैं क्या कुछ दिखाऊंगा इस वीडियो में, वो देख लीजिए आप।
नजदीक आके तो अफसोस है कि एक थर्ड हंड्रेड होता या फिर खुशी है कि भाई इतनी बढ़िया पारी खेली?
सर पहले तो मैं आपको करेक्ट करना चाहूँगा, फोर्थ हंड्रेड की बात थी।
ओ सॉरी, मैं अपना जोड़ रहा था कि मैं, मैंने देखा हुआ था।
But yeah Tilak Varma is a star. Sir एकदम अगर मैं ऑनेस्ट हूँ अपने आप से तो मुझे पता है मेरे वनडे के नंबर्स बिल्कुल खराब है, और इसमें कोई शर्म नहीं है बोलने में। आपको इसकी थोड़ी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, आपको इसके बारे में थोड़ा सोचना होगा कि आप क्या कर सकते हो। थोड़ा टाइम लेने के बाद आप लास्ट पंद्रह ओवर दस ओवर में अगर आप बैटिंग कर रहे हो तो आप खुद ही सोचो आप क्या कर सकते हो टीम के लिए। हमें इतना चाहिए कि आप बस अंदर जाके 45 टू 50 बॉल खेल रहे हो, ये team management का साइन है, सिग्नल उन्होंने दिया हुआ है, ऐसे खेलते हुए आ रहे हैं और वैसे ही खेलेंगे और होपफुली जीतेंगे।
तो ये जो पूरी बात आपने सुनी, इसमें एक तरीके से सब कुछ उन्होंने बता दिया, साफ कर दिया कि आखिर उनको लेकर प्लानिंग क्या है। यानी कि shreyas iyer जो कि अभी तक आ, शानदार प्रदर्शन उन्होंने किया और अभी तक फोकस उन पर था कि वो आएँगे तो नंबर चार का स्लॉट लेंगे, लेकिन ऐसे में जब ये बयान आ जाता है तो इसका तो मतलब बड़ा सीधा सा है दोस्त, यानी कि shreyas iyer को लेकर जितनी भी हवाएँ चल रही थी और ये जो बातें बनाई जा रही थी कि वो फिट नहीं होंगे, वो 50 ओवर फील्डिंग कैसे करेंगे, इसका तो बड़ा सीधा सा मतलब ये है कि shreyas iyer जो है वो world cup के लिए स्कीम ऑफ थिंग्स में उन्हें पीछे करके Suryakumar Yadav को आगे कर दिया गया है। लेकिन Suryakumar Yadav को आगे करने के पीछे वजहें क्या हैं, ये आप team management की जो भी प्लानिंग है वो आप देख लीजिए। उन्होंने तीसरे वनडे में 44 गेंदों पर छियासी रन की पारी खेली, चार छक्के इस दौरान उन्होंने लगाए, दस चौके और एक तरफा मैच उन्होंने खत्म कर दिया। इसके अलावा लेकिन मैं ये जरूर बताना चाहूँगा कि Suryakumar Yadav लगातार 20 वनडे मैच फेल हुए, एक टेस्ट मैच फेल हुए, तीन टी ट्वेंटी I match fail हुए, यानी इन 24 मैचों को अगर हम वनडे के लिहाज से बात करें, फोकस वनडे पे रखते हुए, और ये तीन मैच हम और ऐड कर देते हैं जो अभी अगर हम टी ट्वेंटी और टेस्ट को ले लें तो कुल 24 मैचों के बाद ये उनकी पारी आई है, क्योंकि अब हमें वनडे खेलना है आगे, तो हमारा फोकस वनडे पे है, तो वो 20 मैच आप वनडे के काउंट कर रहे हैं, तो ये कुल मिलाकर 24 मैचों के बाद आप देख सकते हैं कि Suryakumar Yadav की ये पारी आई है। तो क्या आप world cup में इस तरीके का इंतजार करेंगे? मुझे लगता है कि ये मुश्किल होगा। जब आप Suryakumar Yadav के वनडे के आंकड़े देखते हैं तो वो ये बयां करते हैं, यानी कि करीब 23 की औसत है उनकी। जब आप उनके 20 मैचेस को देखते हैं तो ये बयां करते हैं वो आंकड़े। और जो तीसरा मैच रहा था वेस्ट इंडीज का, ऊपर आप देख रहे हैं, वो 35 रन की पारी उनकी आई थी, यानी कुल मिलाकर 14 की एवरेज से वो रन्स बना रहे हैं पिछले 20 वनडे मैचों में। क्या वो हमें चलेगा? क्या वो आ, काफी होगा? मुझे लगता है कि Suryakumar Yadav ने इस पर आ, सीधे तरीके से जवाब दे दिया है। लेकिन सवाल क्या है? सवाल यह है कि shreyas iyer जो है वो क्या फिर इसका मतलब ये है कि shreyas iyer को मौका नहीं मिलने जा रहा है, shreyas iyer जो है वो बाहर होने जा रहे हैं? तो मैं आपको एक बयान सुना देता हूँ और वो क्या है, वो क्या कह रहे हैं, एक बार वो सुन लेते हैं। Suryakumar Yadav ने जो अपने वनडे के प्रदर्शन को लेकर कहा है विस्तार में, उसे सुन लेते हैं।
नहीं है बोलने में क्योंकि सबको पता ही है इंडियन ड्रेसिंग रूम।
ये देखिए, मैं आपको ये पूरा बयान सुना रहा हूं, ये Suryakumar Yadav ने।
अगर एकदम अगर मैं ऑनेस्ट हूँ अपने आप से तो मुझे पता है मेरे वनडे के नंबर्स बिल्कुल खराब है और इसमें कोई शर्म नहीं है बोलने में क्योंकि सबको पता ही है, सब लोग हम लोग बात करते हैं ऑनेस्टी की, तो आपको ऑनेस्ट रहना बहुत ज़रूरी ज़रूरी है, बट आप कैसे उसको और बेटर कर सकते हो वो इम्पोर्टेंट है। तो रोहित ने और राहुल सर ने मुझे वही बोला है कि I think ये एक फॉर्मेट है जो आप ज़्यादा खेलते नहीं हो, आपको इसकी थोड़ी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, आपको इसके बारे में थोड़ा सोचना होगा कि आप क्या कर सकते हो।
तो ये जो पूरा बयान है वो उसके पहले हमने आपको दिखाया था, लेकिन ये पूरी बात उन्होंने कही कि जी देखिए, इसमें छुपाने वाली कोई बात नहीं है, मेरा प्रदर्शन जो है वो बहुत खराब रहा है वनडे में और कोई भी उसको देखेगा इसमें बताने वाली कोई ज़रूरत नहीं है। कोई अगर आकर आपसे लड़ने लग जाए कि Suryakumar Yadav बहुत अच्छा खेल रहे हैं तो Suryakumar Yadav खुद कह रहे हैं कि जी मैं, मेरा प्रदर्शन बेहद निराशाजनक रहा है, आ, लेकिन मुझे ये रोल दे दिया गया है, साइन उनकी तरफ से आ गया है, मैं नंबर छह खेलने जा रहा हूं। इसका मतलब ये है कि ये खिलाड़ी जो है ये एक बार फिर से वर्ल्ड कप में बाहर बैठने जा रहा है। लेकिन जैसा कि मैं बार-बार आपको बताता हूं कि हम आपको एक प्लेयर का पूल हमने दिखाया था कि ये बीस खिलाड़ियों का कुल पूल हो सकता है और ये हमने आपको दो तीन महीना पहले और एक समय पे दस महीना पहले भी दिखाया था और लगभग वही प्लेयर्स हैं जो खेल रहे हैं। लेकिन इनमें से जो वर्ल्ड कप की स्क्वाड है वो किस तरीके से बन सकती है, आ, वो हम आपको दिखाते हैं कि ये करीब करीब आपकी वर्ल्ड कप की स्क्वाड हो सकती है जो पंद्रह खिलाड़ी आपको अंत में खेलते हुए आ, मैदान पर उतरते हुए नजर आ सकते हैं। हालांकि एक दो प्लेयर को लेकर अब वेस्ट इंडीज दौरे के बाद जरूर सवाल उठ रहे हैं, लेकिन और शेड्यूल अगर आप भारत का देखेंगे तो इस शेड्यूल में भारतीय टीम जो है वो मुकाबले अपने खेलने जा रही है। आ, लेकिन अभी जो सवाल है वो है asia cup को लेकर, और asia cup में जब आप देखते हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि जो shreyas iyer हैं उनका पत्ता फिलहाल कटने जा रहा है और उनकी जगह पर अब या तो तिलक वर्मा, क्योंकि तिलक वर्मा बेहद स्ट्रांग नजर आ रहे हैं, सैमसन भले ही आ, उनका नाम पहले था लेकिन जिस तरीके से उन्हें नंबर छह पर डिमोट कर दिया गया है टी ट्वेंटी क्रिकेट में, मुझे नहीं लगता कि sanju samson जो है वो ये आ, मुकाबला आपको यानी asia cup में आपको नजर आने जा रहे हैं। तो ऐसे में आ, फिर क्या प्लेइंग इलेवन होगी, क्या स्क्वाड चुना जाएगा, कमोबेश यही सिर्फ नंबर चार का जो स्लॉट है, यानी कि जो नंबर पांच पर आपको दिख रहे हैं सैमसन स्लैश श्रेयस, उसकी जगह पर आपको कोई एक और खिलाड़ी नजर आ सकता है, क्योंकि श्रेयस को अभी शायद team india शामिल नहीं करने जा रही है। और जो Suryakumar Yadav के मुंह से निकल गया है बातों बातों में, उसका मतलब यही है दोस्त कि shreyas iyer अब मुझे नहीं लगता कि नंबर चार पर फिट बैठे।